तो आज के सेशन में हम बिस्कली भावत करने वाले हैं, What is crypto trading? काफी लोग मुझे WhatsApp पे मेसेज कर रहे हैं कि सर क्रिप्टो ट्रेडिंग क्या होता है, हमको नहीं पता, किस तरह इसको किया जाता है हमको नहीं पता, और काफी लोग तो crypto trading को dream 11 से compare कर रहे हैं, मतलब वो यह समझ रहे हैं, जिस तरह dream 11 में सट्टे बाद ही होती है, शायद वैसे ही cryptocurrency में होता है, तो मैं आपको main जिस पहले clear कर दू, cryptocurrency कोई सट्टा बादारी नहीं है, यह एक professional business है, अगर आप इसको समझ के करूंगे तो, dream 11 एक अलग चीज है, cryptocurrency एक अलग चीज है, आर यह बाद समझ में, cryptocurrency ट्रेडिंग का मतलब यह होता है, trade क्या होता है, पहला आप यह समझ रहे होता है, किसी चीज को आप खरीद रहे हो और वेच रहे हो, जैसे कि आप सभी ने stock market का नाम सुना ही होंगा, इंडिया में बहुत लोग stock market ट्रेडिंग करती भी है, बहुत लोग stock market के बारे में जानती भी है, तो stock market में क्या होता है, आप क्या करते हो, अलग-अलग companies के stocks को खरीदते हो, जैसे कि Reliance का stock हो गया, Tata का stock हो गया, उसके अलबा और भी बहुत से stocks है, जियो का stock हो गया, एटल का stock हो गया, इनके stocks को आप क्या करते हो, खरीदते हो, और जब उसके अंदर profit होता है, तो आप उसको ऊपर जाने का बाद वेश देते हो, वही सारे concept follow होते है, cryptocurrency के अंदर भी, फरक सिर्फ इतना रहता है कि वहाँ पर company के stocks होते, तो यहाँ पर company के crypto currencies होते हैं, hopefully अब आपको idea थोड़ा होता रहा होगा, तो यहाँ पर different different cryptocurrencies available होते हैं, अगर मैं मूटे मूटी बात करूँ, तो तकरीबन यहाँ पर अभी के वक्त में, यहाँ पर आप देखेंगे, तो 2 million crypto available है, यह 2 million crypto यहाँ पर मतलब total, क्रिप्टो करेंसी रिसेंटली आते हैं मार्केट में, जहाँ पर आप ऐसा investment करते हो, कुछ दिन वो रहते हैं, और मार्केट से भाग जाते हैं, तो अब यह सी वादे हैं, जब 20 लाग crypto हैं तो बहुत से scammy crypto यहीं scammers भी उसके इंदर आ जाएंगे, काफी तेजी से लोग उसको promote कर रहे हैं काफी तेजी से उसका network बढ़ रहा है, क्रिप्टो करेंसी की बारे में अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आपको क्रिप्टो करेंसी को trade अगर करना है, तो main नी कोई भी अगर आपको कहता है न, यह फराना coin खरीद लो, यहां से इसका इतना price है इतना जाएंगा, तो सबसे पहले आप यह देखो क्या वो top exchanges पे listed है क्या, अब exchanges किसको कहते है, आपको क्रिप्टो करेंसी ट्रेड हो रहे हैं, उन सबकी list आपको यहां पर मिल जाएंगी, तो जो भी आपको recommend कर रहे हैं कि भाई, यह फलाना coin ले लो, वो decentralized पे है, तो आप देखो क्या वो Binance exchange पे है, क्या इनकी personally exchange भी है, यह यह website है, इसी के ओपर basically हम trade भी करते हैं, यह आपको मैं आनवाले जो sessions रहेंगे, जो अगला session रहेंगा, बताऊंगा कि Binance के ओपर कैसा open करना है, किस तरह यहां पर basically trade करना है, तो यह एक बहुत important website है, coin market gap, इस पर आप जाएंगे तो आपको इसके अंदा सारे के सारे cryptocurrencies मिल जाएंगे, जो के market में available है, इसमें वह भी cryptocurrency से जो real है, इसमें वह भी cryptocurrency है, जो के आपको दोखा देकर भाग जाएंगे, लेकिन आपको यह कैसा पता चलेगा कि कौन सी दोखा नहीं देंगे और कौन सी दोखा देंगे, तो उसके लिए मैं बोल रहा हूँ, टॉप अभी के वक्त में जो एक्सेंट है, वह है, बाइनस, इसके ओपर जो coins है, इन्हीं पर trade करो तो आपको loss होने का chance, दोखा मिलने का chance बहुत जादा कम हो जाएंगा, आर यह बास समझे, बाइनस के ओपर हम बाद में आएंगे, तो hopefully अभी आपको यह idea हो चुका है, crypto currency trading होता कैसा है, यहाँ पर एक currency के बदले दूसरे currency को, यानि दूसरे coins को खरीदते हैं, जब उसका price उपर जाता है, या नीचे जाता है, तो वह इसाफसे हम sale करके अपना profit उसमें बनाते हैं, जैसे के stocks में होता है, जैसे के gold में होता है, जैसे के real estate में होता है, आप क्या करते हो, gold आपने खरीद के लाके रखा, कुछ time के बाद, कुछ मेहनों के बाद, 6-8 मेहन एक बद gold का price बढ़ जाते हैं, आप market जाकर बेज देते हो, आपने जब उसको जाकर बेज दिया, तो उपर आपको profit हो गया तो इसको, इसको trade process कहते हैं, आप जैसा plot करीते हैं, बहुत से यही market है, यहाँ पर आप कोई जमीन नहीं खरीद रहे हो, यहाँ पर आप कोई physical gold नहीं खरीद रहे हो, यहाँ पर आप कोई physical stocks नहीं खरीद रहे हो, यहाँ पर digital way में आप coins को purchase करके अपने wallet में रखते हो, वो wallet कहां पर होते हैं, वो wallet exchanges के उपर होते हैं, जो कि Binance नाम का ए कर रहे हूँ, Binance के अलावा, आपको आप कोई भी कॉइन भोले ना, आप Binance पे जाओ, यहां पर सिंपल सी सर्ज करो, कोईन का नेम, तो यहां पर आपको वो कोईन आ जाएगा, अब जो मैं mCoin बोला था, दीख कि वो coin यहाँ पर नहीं होगा, देखो मैं यहाँ पर search क्या वह coin यहाँ पर क्या बाता रहा है no result for m.q तुकिए वह इतना trusted coin नहीं है तो simply आपको कुछ नहीं करना है आपको बस Binance पर जाना है coin करना है फिर अगर वह coin available है तो फिर उसमें आप investment कर सकते हैं लेकिन इतना आसान भी नहीं है आगे बहुत से चीज़े होती है technical चीज़े होती है fundamental चीज़े होती है जो कि हम आपके लिए research करते हैं जो कि हम आपके लिए research करते हैं जैसे कि आपने देखा ही होगा WhatsApp गुरूप में अगर आप जोईन हो या टेलिग्राम में अगर आप जोईन हो तो वहाँ पर हम signals शेयर करते हैं मैं example यहाँ पर लेता हूँ यह हमारा टेलिग्राम है स्वाटसप में भी हम ऐसे ही signals वगए शेयर करते हैं तो इस ट्राप के आपको signals basically वहाँ पर दीख रहे होंगे ठीक है तो इन signals म यहाँ पर आपको आजाएंगा देखो यहाँ पर आपको टोकन का नाम आ रहा है अकाला टोकन तो इसी पैर में basically हम ट्रेट दे रहे है तो मदब जो सिगनल हम दे रहे है वो बानेस के उपर अविलेबल है यहाँ पर आपको एंट्री प्राइस दिया जाता है वह आगे की व वीडियो में हमको समझ में आ गया हुआ कि actual crypto trading क्या होती है तो अभी मैं आपसे मिलूगा next session में जहाँ पर basically यह देखेंगे कि कहाँ पर cryptocurrency को trade किया जाता है ओके तो guys first session में हमने यह जाना है कि पर cryptocurrency trading क्या होता है फिर भी अगर आपको और भी कुछ सवाल है तो आप person ने अभी जो question से उसको मैं clear करवा दूआ अभी जो session में हम cover करने वाले है वो है कि cryptocurrency को कहाँ पर trade कर अभी यह तो हमको पता चल गया क्रिप्टो करेंसी क्या है यहाँ पर list भी हमको मिल गई यहाँ पर 2 million crypto available है यह भी पता चल गया लेकिन भाई कहाँ पर trade किया जाए तो मैं आप आपको पहली भी बता चुको एक्सेंजेस के उपर हम trade करते है coin market cap पर जाना है एक्सेंजेस के उपर जाना है और यहाँ पर आपको spot में जाना है यहाँ पर जैसी spot में जाते हो तो यहाँ पर आपको पूरे top exchanges की list आती है इनका scoring यहाँ आपको देखने को मिलेगा 9 by 9 यानि 10 में से 9.9 इसको आप देख सकते हो वोट मिला है और यहाँ पर देखेंगे score मिला है और भी बहुत से हैं जीतना नीचे जाएंगे उतने नीचे आपको exchanges मिलेगे लेगे लेगिन जीतना नीचे जाएंगे उतने riskier exchanges आपको मिलेगे तो मैं सभी को यही prefer करूंगा फिलाल वक् URL देख लो इसके अंदर बहुत से scam URL भी आ जाते हैं तो इसके लिए आप Binance.com या मुझे personal WhatsApp मेसेज करते हैं आपको मैं URL दे दूगा तो यह हमारी basically website available है यहाँ पर सब कुछ हम trade करते हैं यानि जो crypto currency तो हमको buy करना है, sale करना है वो सब कुछ इस broker यानि इस exchanges के जरीए होता है अगर आप new user हो तो आपको यहाँ पर registration पर click करना है, जैसे ही आप registration पर click करते हो, यहाँ पर आपको option देगा कि आप किस से registration करना चाहते हो, email, mobile number से, Google से, Apple ID से, जो भी आपको करना है, मैं यहाँ पर basically sign up with email करता हूँ, यहाँ पर मैं अपना email ID डाल देता हूँ, तो यहाँ प पासवर्ट में आपको क्या करना है, 8 characters आप यूज कर सकते हो, जिसके अंदर आपको एक number और एक uppercase होना चीए, तो मैं यहाँ पर password चूज कर लेता हूँ, यहाँ पर मैंने क्या है किया, एक पहला जो alphabet तो उसको capital लिया, उसके बाद कुछ character यानि alphabet यूज करा, ABCD जो भी करूँ इसको next, जैसे ही मैं इसको next करता हूँ, यहाँ पर मुझे option दे रहा है, यहाँ पर आपको बता लाए कि मेरा अकाउंट है, वो successfully create हो चुका है, मैं डान करता हूँगा, मैं इसको यहाँ पर बिसकरी login रखता हूँ, ताक आगे का जो process है, आपको मैं समझा आपको करते हैं, तो मतलब यहाँ पर bonus मिलता है, पर हमको verification करना जरूरी है, अगर हम फोई भी फॉनिया आपर deposit करते हैं, उसके पहले आपको यहाँ पर verify करना हूँगा, verify करने के लिए आपको क्या करना है, verification पर click करना है, जैसे ही आप verification पर click करते हो, पुरा process बता रहूँ तकि आपको पुछता है कि आप कहां से हो, तो अगर आप इंडिया से हो, तो अगर आप इंडिया से नहीं हो, तो जो आपके लिए option रहेगा, country का, वो option आपको select करना है, यहाँ पर आपको personal information देना है, जैसे कि government ID, यहाँ पर आपको basically government ID के अंदर आप आदार कार्ट, पैन passport, जो भी चीज़े है, driving lesson उसको आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ नहीं तो how to verify my identity, यहाँ पर एक वीडियो रहेंगा, नहीं समझ मैं है, तो इस पिकलिक करके finance का अपना particular वीडियो है, वो वीडियो को आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर आपको करना है continue, यहाँ पर आपको बोलता है के finance app, और यहाँ पर आपको finance app करना है, एकर आपको mobile से करना है, तो यहाँ पर आप finance app को verification करो, और यहाँ पर नहीं, तो मैं इसको यहाँ पर continue करना चाहता हूँ, देखें, simple सी मैं आपको चीज़ बता दू, आप mobile से भी same process follow कर सकते हो, और laptop से desktop स से भी same process follow कर सकते हूँ, मैं desktop पर बता रहा हूँ, इस पर मतलब यह नहीं है, कि वो mobile पर used नहीं होगा, आ रही है पास समझ में, यहाँ पर मैं को nationality, basically select करना होगा, इंडिया, full name मैं को यहाँ पर basically डालना होगा, मैं, क्यों मेरा already account बना हुआ है, तो मैं किसी और के नाम पर आपको ready करके बता रहा हूँ, तो यहाँ पर एक चीस आपको याद रखना है, जो भी document आप यहाँ पर दे रहे हो, उस document पर जैसा नाम रहेंगा, ठीक है, वैसा ही spelling के साथ, बिल्कुल correct ways में, आपको यहाँ पर put करना है, ठीक है, नाम हो गया, यहाँ पर basically आपको data work दानना है, पहला आपको date रहेंगा, ठीक है, month, और यहाँ पर आपको select करना है basically year, ठीक है, सब कुछ document में देखते हो, जो भी document आप upload कर रहे हो, उसी के इसाफ़ से डालना है, यहाँ पर मैं continue करूँगा, यहाँ पर मैं को residential address पूच रहा है, address के अंदर भी आपको वही put करना है, जो आपको actual document में available है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले address डालना है, address जो document पर अविलेबल है, यहाँ पर आपको pan number पुच हैंगा, अगर आप India से हो, तो आपको जो भी pan number रहेंगा, वो basically यहाँ पर आपको put करना है, गबरा है नहीं, अभी यह इंडिया में legal नहीं हु back session के लिए use कर सकते, ठीक है, pan number डाल दिया, उसके बाद आपको करना है continue, जैसे ही आप continue करेंगे, तो यहाँ पर आपको पोचेंगा, कि भाई, passport upload कर रहे हो, driving lesson कर रहे हो, other card कर रहे हो, या फिर directly verify with, verify other with OTP, अगर आप यह option select करते हो, तो इसमें आपको होता क्या है, कि आपक जो mobile number आपने दिया रहेंगा, वो mobile number के उपर आपको directly OTP आजएगा, मैं आपको करके बताता हूँ process, ठीक है, आदा number, जो भी मेरे pan card आदा number है, मैं उसको height कर रहा हूँ, बाकि आपको वहाँ पर रोसरतीर, basically डाल दिया है, ठीक है, यह मैंने अपना आदा number यहाँ पर मैंने OTP आएगा, मैं वो भी यहाँ पर enter कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ यहाँ पर OTP, ठीक है, जैसी पर OTP एंटर किया हूँ, मुझे यहाँ यहाँ पर continue करना है, continue करो मत आगे, मुझे ब्रोसेसिंग बता रहा है वो, ओके, और तुरा time लेंगा, let's wait, यहाँ पर मुझे बत इन के पहले ही, मतलब almost 24 गंटे के पहले ही, यह verification मेरा यहाँ पर करवा देंगा, आपको verification का mail पर आ जाएगा, या नहीं तो आप 24 गंटे के बाद आकर यहाँ पर आने के बाद डारेक्ली आप देखींगा, तो यहाँ पर जो unverified लिका हुआ है न, तो यहाँ पर basically verified लिक कर आ जाएगा, आ यहाँ पर basically आपको verified लिक कर आ जाएगा, तो guys यह process था, किस तरह account को open करना है, पर trading, तो अगर आपके पास finance leak नहीं मिली है तो मुझे personally message करो, मैं आप सभी को links देता हूँ, आप यह same process को follow करते हुए account open अपना कर सकते हो, अभी next session में आपको मैं यह बता आपके dollar लेंगे, और फिर उसके बाद मैं आपको सिखा हूँगा कैसा आपको हमारे signals को follow करते हुए trade करना है, ठीक है, उमीद करूँ आपको यह session interesting लगा है, और आपको फिर पे अगर कोई doubts है, तो मुझे आप personally WhatsApp में message कर सकते हूँ, एक कीस में अभी सिखिए आपको add करना ह यहाँ पर बूल यहाँ, आप देखो कुछी देर में, अभी हमने थोड़ी देर पहले ही इसको verify किया है, 24 गंटा भी गुजरा नहीं है, ठीक है, यहाँ पर हमारे account है, पहले unverified था और यह verified लिक कर आ रहा है, पहले time लेता था लेकिन आगर आपको documents सही है, आपने नाम सही इससे डाला है, अगर आप otp वाला option select करोगा आधर otp verification तो आपका verification बड़ा fast कर देता है, ठीक है, आपको एक चीज़ में add करना है, यहाँ पर आपके security को on करना है, तकि आपको जो fund रहेगा वो जादा secure हो रहेगा, तो यहाँ पर आपको आना है, इस वाले icon के उपर, उस प mobile number enter नहीं किया है, तो, अगर आप mobile से login कर रहे हो, तो इस वाला जो two factor authenticator इसको भी आपको on कर दे रहा है, ताकि जबी भी आप login करो, तो facial verification या आपका thumb verification, print verification जो भी process उससे आप login कर सको, यह extra layer security आपको मिल जाता है, ठीक है, email id तो है, लेकिन आपको Google Authenticator यह YouTube के पर video मिल जा आप होँगा, बड़ा easy है, आप Google पर जाएंगा, या YouTube पर जाएंगे न, how to enable Google Authenticator on Binance डाल देंगे, तो आपको महाँ पर बहुत सारे videos मिल जाएंगी, उसके अलावा, आप mobile number यहाँ पर डाल दो, उसके उपर OTP, आपको आने लग जाएंगा, जबी भी आपको login करेंगे, तो एक extra layer feature आपको basically मिल जाता है, यह देखो कितना fast verification होगा है, तो जो process मैंने बताया हूँ न, उसी process को follow करों, तो आपका account जल से जल verify भी हो जाएना, ठीक है, तो अभी हम next topic में basically यह बात करेंगे, कि मैं fund को कैसा deposit करना है, और उसकी बात फिर trade कैसा करना रहेगा, ओके, take care, तो गाईस, आज के session में basically बात करने वाले हैं कि इस तरह आपको basically deposit इसमें करना रहेगा, ठीक है, same हमने registration process किया, हमने verification process किया, अभी हम देखते है deposit कैसा करना है, तो सबसे पहले मैं login कर लेता हूँ, फटाफट, जैसे मैंने user id डाला, उसके बात मुझे password डानने के लिए बता करना है, उसका फाइदा क्या होता है, उसका फाइदा यह होता है, जबी भी आप यहाँ पर login करेंगे है, ठीक है, first time login करेंगे, तो यहाँ पर basically आपको option देंगा, कि आपके email के ओपर, जो OTP आया है, वो OTP अगर आप जब तर डालेंगे या नहीं, ठीक है, तब तक आप interface भी देखेंगे, और deposit भी देखेंगे, सबसे पहले, interface में आपको बदा लिता हूँ, ताकि आपको trade कैसा करना उसका आपको आसा नहीं हो जाएंगी, तो देखेंगे, यह बानेस exchange के अंदर हम login हो चुके है, यहाँ पर click करेंगे, verification batch आपको आ जाएंगा, यहाँ पर deposit को option है अगर आप किसी से cryptocurrency मंगवा रहे हो, तो यहाँ पर आप deposit वाले option में जाकर देख सकते हो, यहाँ पर आपको profile है, उसके बाजू आपको valid को option रहेंगा, यहाँ पर अगर आप जाते हो valid के अंदर, जहाँ पर आपको fiat and spot valid रहेंगा, यह valid के अंदर basically आपको आपके cryptocurrencies देखने क मिल जाएंगी, यह मेरा demo account है, आपको video recording के लिए मैंने बनाया हूँ, तो यहाँ पर जितरी भी आपको cryptos रहेंगे, यहाँ पर आपको basically देखने को मिल जाएंगे, अब हमको करना क्या है, वो आपको मैं बताता हूँ, process के भई, तो यहाँ पर basically हमको क्या करना होता है, कि हमक पर P2P का option आता है, तो आपको P2P पर click करना है, P2P पर click करने के बाद यहाँ पर आपको multiple option देंगे, मैं आपको पहले बता देता हूँ, यहाँ पर हो क्या रहा है, जैसे आप P2P पर click करते हो, यहाँ पर आपको देगे ऊपर option आता है P2P, यहाँ पर आता है buy और यहाँ पर वेरिफाइ सिंबॉल भी दिया हुआ है मतलब ये लोगों ने ऑफिशली बाइनेंस के पास अपना वेरिफिकेशन करके रखा हुआ है जबी भी आफ क्रिप्टो करेंसी यानि पी टूपी के जरीए पर्चेस करेंगे डॉलर को तो जैसे ही आप यहां पर पी टूपी के वेरिफाइ नहीं है उन लोगों से इनको पर्चेस नहीं करना है तो जैसे को मेरा अकॉंड तो नया नहीं है बट बेसिकली इसमें फंड नहीं है तो मैं आपको मुटे मुटे चीज़ा समझाता हूँ कि आपको कभी भी डॉलर अगर खरीद रहें तो क्या-क्या कंडिशन स उसके आगए है येलो कलर का सिंबोल होना चाहिए जो के वेरिफाइट मर्चन का सिंबोल है नमबर टू जो नमबर ओफ ट्रेट्स का यहाँ पर आपको आप्शन दिख रहा है यह जादे से जाधा होना चाहिए इस भाई के काक्रिबन 269 है और नमबर त्री जो कंडिशन र और अगर आप आते हूं तो यह आपको एक्शुल पर डॉलर पर यूसरी त Mitti कित्रे में दे रहे हैं यािन्यक्रिफ्वka में दे रहे हैं और टैम में कितने युऊच्डीट सेल करना चाहे हैं यूपी आई के जरीए, यानि फोन पे के जरीए ये सेल करें, ओके, तो आपको मोटे-मोटे चीज़े बता है, आपको क्या देखना है, अब मैं नीचे जाता हूँ, तक ही, ये देखो, इसने में को लिमिट नहीं दिया है, मतलब मैं इससे खरीच सकता हूँ, तकरिबन 44,000 का लेकिन लिमिट इसने लगा के रखाएं, इसका order देख लो, कितरा है, अच्छा खासा है, और completion rate भी देख लो, 98% है, मतलब ये एक अच्छा खासा अमको रेशू बता रहा है, बट मुझे ये चीज़ नहीं देखना है, मुझे फिलाल छोटी से amount यहाँ पर deposit करना है, विकॉ लेकिन जैसे हम जाते नीचे जाते हैं, तो यह देखो price यहाँ पर बढ़ जा रहा है, तो मैं वापीस one पर जाता हूँ, filter में जाता हूँ, और इसको अटा देता हूँ, क्योंकि मुझे फिलाल urgent है, छोटी amount purchase करना है, तो मुझे unverified merchant भी अगन मिलता है, तो मुझे खरीद यहाँ पर देखो, verified merchant नहीं है, 402 trades उसने यहाँ पर complete किया है, लेकिन यार इसने limit नहीं दिया है, यह हमारे काम का बंदा है, तीक है, 569 order से 100 completion है, rate भी ठीक टाक basically मिल रहा है, 9500 से देकर 10,000 तक मैं यहाँ पर purchase कर सकता हूँ, लेकिन यह IMDF से बोल रहा है, मुझे basically UPI से करन मुझे कोई बंदा UPI वाला मिल जाए, तो मेरे दे टोड़ी से आसा नहीं हो जाएंगी, यहाँ यहाँ पर एक छोटा option मिला है, मैं अभी फिला देता रही, amount deposit कर देता हूँ, सबसे पहले मैं यह verify तो नहीं है, लेकिन मुझे limit नहीं मिले, इसलिए मुझे इससे purchase करना पड बाई पर click करने के बाद, मुझे यहाँ पर payment करने को option रहे ना, तो यहाँ दो चीज़ होती है, जैसे आप next करते हो ना, बाई पर click करते हो तो यहाँ पर timer start हो जाता है, यह 14 minute के पहले आपको यहाँ पर purchase करना होता है, मतलब 14 minute के पहले आपको इसको payment करना हो, right, but मैं for safety purpose के के लिए एक चीज़ यहाँ पर करता हूँ, मैं safety purpose के लिए यहाँ पर एक चीज़ करता हूँ, कि transfer करने से पहले, मैं यह वाला जो option है रा, transfer and notify seller, ठीक है, मैं कैसा करता हूँ, सबसे पहले मैं UPI पहले copy कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने UPI copy कर लिया, right, और ठीक है, म phone pay पर जाने के बाद सबसे पहले इसका UPI पहले अपने उसमें phone pay में enter करता हूँ, ठीक है, entry करने के बाद, entry करने के बाद मैं यह चेक करता हूँ, इसने जो नाम यहाँ पर दिया है, क्या वैसे ही नाम यहाँ पर आ रहा है या नहीं, ठीक है, मेरे उसमें वैसे ही नाम आ र कर दिया अब जाकर मैं उसको amount put करूँगा कितना है 2700 जैसे ही मैं इसको 2700 पे pay करता हूँ यह मेरा amount यहां से release कर देगा ठीक है मैंने यह देखो उसको pay करता हूँ कि मैं जैसे इसको payment कर जा तो मैंने को बोलूँगा I have paid money यह बंदर चेक करेंगा और जैसे इसको पैसा रिसीफ हो गया रहेंगा तो यह मेरे पर रिलीस कर देगा ठीक है यहां पर दो चीज़ और यह पर पील को आ जाता है बाद में इसको फिर अपील भी कर सकता हूँ एक और यहां पर option आता है cancel order अगर payment करने के बाद आपने गलती से भी cancel order पे click कर दिया और अगर यह order cancel हो गया तो भाई पैसा आपका पूरा नुकसान में चल जाएंगा अगर बंदे ने डॉलर रिलीस नहीं कर या तो कभी भी payment करने के बाद cancel order पे click नहीं करना है तो payment होने के बात message करो चैट पर बात करो वेट करो यह timing पूरा होनेगा छे मिनट बाकी है कोई issue नहीं है अगर आपने payment प्रोसेस पर complete कर दिया है तो फिर यह payment आपको जरूर से deliver करेंगा नहीं करता है तो फिर हम आगे क्यासा इसके ओपर complain करना है यहीं से वह option भी available होंगा within six minutes के अज़ क्लिक कर देता हूँ उसकी बात आप चाहो तो इस बंदे को positive review दे सकते हो अगर आप चाहो तो तो अब क्या करना है अब आपको वापीस डॉलर तो आपने खरीद लिया है अब आपको basically यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर जाना है वैलेट में प्याटन स्पोर्ट को option select करना ह है क्योंकि जो डॉलर हम खरीदते हैं वो different valid में जाता है यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर डॉलर नहीं दिखा रहा है हमको क्या करना हुग हमको जाना होंगा यहाँ पर देखो इस रो के अंदर funding के अंदर funding वैलेट को option देखा उस पर क्लिक करना है funding वैलेट पर क् मैं इसे को transfer करना हुआ ओके ताब हम उसको trade के लिए use कर सकते हैं यहाँ पर देखो 29.96 डॉलर दिखा रहा है मैं इसको transfer क्लिक करता हूँ मेरेको funding से fiat में transfer करना है पूरा डॉलर मैं करता हूँ उसको basically continue जैसा ही मैंने continue किया अब मैं जाओंगा वापी spot में मेरेको spot के अंद यहाँ पर आप देखो 29 डॉलर यहाँ पर दिखा रहा है यह डॉलर दिखा रहा है 29 डॉलर में को यहाँ पर basically दिखा रहा है तो guys इस session में हमने detail में बात किया है कि कैसा आपको एक तो deposit करना है P2P के जरीए secure तरीके सब मैं आपको explain किया हूँ कि क्या कौन सा best secure way है जिसके ज signals देते हैं उसको कैसा follow करना है या अगर आप independent होपर trade करना चाहते हो तो वह trade कैसा करना है तो वैस अभी हम बात करने वाले है किस तरह trade करना है बड़ा basic से शुरू किया था मुझे लगता है आपने बड़ा इसका आनन्द भी लिया है कि पूरा process आपको समझाया हूँ मैंने बेसिक से और अभी हम पहुच चुके है उस मकाम पर जहां पर हमको trade actual में करना है जहां से real money बनना स्टार्ट होगा ठीक है तो मैं साइड में टेलिग्राम जो ठीक है आप जैसे हम जो first time message करते होना तो आपको इस टाइप का message आता है उसमें टेलिग्राम WhatsApp YouTube का link आता है तो आ एक दिन में $800 का profit किया ठीक है इसकी बार में फिलाल discuss नहीं करेंगे मैं आपको अभी जो बताने वाला हूँ सबसे पहले ट्रेट कैसा करना है वह बताता हूँ फिर उसके बाद सा इंटरफेस को थोड़ा देख लेते हैं जैसे आप login वगरा कर लेते हूँ deposit वगरा P2P से कर लेट हो तो यहां पर आपको option आता है ऊपर के side या एनीच ट्रॉल करेंगे तो यहां पर आपको option आ जाता है तो यहां पर क्लिक करो बानेंस के ओपर अविलेबल है उन सब की यहां पर आपको लंब भी चौड़ी लिस्ट आ जाएंगी आगी पी जाकर आप देख सकती हो ठीक है यहां पर आपको मल्टीपल आप्शन आते हैं अब आपको ट्रेड करके बताता हूँ आप चाहो तो मैं टेलिग्राम को ओपन करता हूँ ठीक है आपको जो वाट्सम में लिंक आती है टेलिग्राम की उस भी आप क्लिक अगर करते हूँ तो डेरेकली आप यहां पर आ जाएंगे अभी फिलाल वक्त में कोई करेंट सिगनल तो लेटस में आया है कि वो देखते हैं चुबार यूएजडी ठीक है तो मैं जाता हूँ इसको स्लेक करता हूँ जैसा ही मैं इसको स्लेक करता हूँ तो यहां पर मैं को इंटरफेस कुछ इस हिसाब से आ जाएंगा अब यहां पर देखो प्राइस बता देते हैं हम आपको के बैस 0.0548 पर आपको पर्टिस करना है ठीक है प्राइस थोड़ों सा हायर है लेकिन अभी हम इसको बाइ करते हैं यहां पर आपको एक सेक्शन है यहां पर आपको एक सक्षण है सेल का मैंको पहले बाइ करना है मैं पूरे 29 डॉलर करना चाहता हूँ तो मैं डैरेकली यहां तो यहां पर USPT में 29 डॉलर लिख in दिए पूरगपोना 100 परेशन करना है तो मैं फिलाल वक्त में 100 करूगा अब यह अपर दो-अप्शन आता है यह तरीक्प्रेट रेट ऑप्शन आता है और यह तरीकप्वे ने पर प्राइस यह पर आ जाएगा ओकि और नहीं तो अगर आपको प्राइस डालना है और आम को प्राइस्ट में आपको प्राइसमें करना है कितने डॉलडर आपको इंवेस्ट में 다음 है यहाँ पर मैं करता हुँ यहाँ बताएंगा किंने 我 albums फारीट रहू कितना यह आएंगा हुआ अभी price change नहीं हो इसका न दोबार price change करता हुँ यहाँ मैं मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ प्राइस में जालकी चेंज कर लेता हूँ और मैं इसको करता हूँ 100% मैं करता हूँ बाइब बी क्लिक करूँगा अभी यह देखो मेरा ओडर हो चुका है 532 orders के सबसे आगया है order history में देखूंगा तो मेरे को दिख जाएगा कि भाई मेरे पास 29 डॉलर का 532 coins यहां पर एच बार कोईन है वह आच चुका है उपर यह तुरंट करना चाहते हूँ लिमिट में रखो वे खिली करो यहां पर प्राइस सेल करदो आपकर डिरेक्ली से लो जाएंगा लेकिन में को तुरंट सेल नहीं करना है तो अगर आपको तुरंद करना है तो सिंपल सा आपको यहां पर बाइंग प्राइस से वो सेलेक्ट करना है यहां पर आपको यह option है select कर दिया और यहां पर sale पर क्लिक करेंगे option देंगा यहां पर यहां पर जैसे मैंने पर क्लिक किया यह देखो नीचे देखो पहले मैंने बाई किया था अभी सेल किया वापिस में प्रस 29 डॉलर आच उटाएं ओके तो सिंपल यह इसल के लिए option है लेकिन अगर आपको सिग्नल को यहाँ पर मैंने क्या कि फिर से मैं पहले दुबार इसको बाए कर लेता हूं ताकि आपको समझाने में थोड़े आसी नहीं होगी मिलिट थो फी से वह डिडॉक्ट भी होगी तो यहाँ पर और basically 531 coins मेरे पास आ चुके हैं, अब मैं जो क्या करना है, मैंने जो signals दिया हूँ, multiple targets से 1, 2, 3, 4, 5, मैं 3 target लगा के बताता हूँ ताकि आपको idea हो जाएगा, अब यह हमने जितने भी coins buy किया है, में को इसको sale करना है, तो में को multiple quantity में sale करना है, तो उसके लिए मैं क्या यहाँ पर एक option है, stop limit का, stop limit के अंदर में OCO में चल जाओंगा, इससे क्या रहेंगा कि आप stop loss और take profit दोनों एक साथ लगा सकते हैं, आर यह बास समझभें, तो मेरे को sale करना है कितने पे, पहला target कितना है, 0.06, 0.06 पहला, यहाँ पर आपको stop loss दाना है, stop loss कितना है, 0.0 कितन basically limit मेरे को लगाना है, तो मैं क्या करता हूँ, 0.059, मतलब इस वाला price से 11 cent आप नीचे रख दो, वो आपको limit हो जाएगा, कितने coin sale करना है, तो मैं basically start dollar का sale नहीं हूँगा, 10 के उपर ही होँगा, तो मैं 13, 12, 13 dollar का sale कर दो, ठीक है, अभी दुबारा पता देता हूँ, जो first target ह मैंने price में डाला हूँ, stop मतलब यह stop loss है, जो stop loss यहाँ पर दिया है, वो यहाँ पर डाल दिया हूँ, कितना limit मतलब price कितने पर आया तो यह trigger होना चीए, तो भाई अगर 0.59 तब price जाता है, तो मेरा 0.6 पे sale हो जाना चीए, मतलब अभी जाड़ रहा है 0.5, जब 0.6 जएगा तो जब मेरा यह order अपने आप लग जाएंगा, sale पर क्लिक करता हूँ, यह OCO को option बिसी के लिए उस वक्त आपको use करना है, जब आपको stop loss और take profit दोनों एकटा लगाना है, मैंने वहाँ पर trigger किया हूँ, कि जब 0.59 तक यहाँ तो price आए, तो sale कर दो, यहाँ नहीं तो 0.47 पर जाया तो मेरा order लगा दो, तो यह साब से मैंने आपर trigger क्लिया हूँ, तो यह मैंने एक option यहाँ पर लगा के रख दिया हूँ, आप इसी के हिसाब से आप बाकी के coin भी हापर sale के लिए लगा सकते हो, जितने भी आपको OCO order में लगाना है, या नहीं तो आप अगर single stop limit देना है, तक्रिबन 0.059 और limit price, sorry, 0.06 और limit price 0.059, कितने coin sell करना है, 500 coin है, मान के खरो 200 coin sell करना चाहता हूँ, यह भी अगर मैं चाहूँ, तो यहाँ पर send क्लिक के आप, और यहाँ पर मैंने order मेरा लगा किया हूँ, simply मैं अपना order open market में जाओंगा, तो यहाँ पर basically मैं को order देखने को मिल जाएगा, trigger condition क्या है, 0.06 है, ठीक है, मतब जब 0.06 पर price आएगा, तो मेरा यह जो coin है, वो automatically sell हो जाएगा, तो वो condition है, आप OCO में लगाओ, आप instant sell करो, आप चाहे तो stop limit को order पर sell करो, जैसे आपकी मरसी, आप वो हिसाफ से यहाँ पर sell कर सकती हो, आरी बास समझ में, यह last option मचा है, इसको भी अगर मैं चाहू, तो जो मेरा second target है, let's example, 0.071, ठीक है, 0.071, मैं सबसे stop कर रहाँ चाह रहा हो, इसको, okay, limit, मैं देता हो 0.069, पकुड़ो coin को sell कर भूँआ, तो यहाँ पर आपको जैसी sell पर click करेंगे, continue करेंगे, तो यहाँ पर आप देखो, second trade मे मेरा यहाँ पर लग चुता है, यहाँ पर trigger में देखेंगे, तो जब 0.07 पर आएंगा, तो sell हो जाएंगा, मेरा trigger लग जाएंगा, 0.06 पर आएंगा, तो basically मेरा trigger यहाँ पर लग जाएंगा, quantity वगर सब यहाँ पर देख रही है, तो बड़ा simple जा fund है, अभी मैं आपको इस session म कैसा follow करना है, एक तो आप OCO trade करो, जिसके अंदर stop loss, take profit दोनों 188 लगा सकते हो, या नहीं तो limit वाला, कि भाई, नहीं आपको दोनों एक साथ ने कोई, आपको limit लगा देना है, कि भाई, आपको खाली target set करना है, तो उसके लिए आप limit पर चले जाओ, और नहीं, तूरन सेल करना है, तो limit पर जाकर भी आप sell out कर सकते हो, उमीद करूँ आपको ये video properly समझ में आ चुकी है, sales के बारे में, कैसा trade लगाना है, कैसा trigger करना है, फिर भी, अगर आपको कोई doubt होता है, तो आप मुझे परस्नली वाट्स पर में message कर सकते हो, पोशिश करूँ आपको वापर में आपको ये डाउर्सेस को में clear कर सकते हो,